Hey everyone, welcome to Spill Bee. Today we will talk about dark side of mukbang YouTubers. तो ये जो यूट्यूबर्स है वो काफ़ी हैवी अमाउंट में खाना खाते हैं। ये ट्रेंड फॉरेन में तो काफ़ी सालों से चल रहा था, बट इंडिया में लास्ट कुछ सालों से ऐसा लोग करने लगे हैं। काफ़ी इंडियन यूट्यूबर्स है जिनका ये प्रोफेशन ही है एंड इससे ही वो पैसे कमाते हैं कि कैमरा के सामने बैठना है एंड खाना खाना है। बट इतना ज़्यादा खाना खाना इज़ इंसेन, क्योंकि ना ही ये सिर्फ उनके बॉडी को अफेक्ट कर रहा है बट इवन मेंटली भी उन्हें ऐसे एडिक्शन की तरफ ढकेल रहा है विच इज़ डेंजरस. फॉरेन में यूट्यूबर्स जब इतना सारा खाना खाते हैं तब उनमें से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वर्कआउट करके उतनी ही कैलोरीज बर्न कर लेते हैं, या तो वो इतना खाना सिर्फ वीक में एक बार खाते हैं एंड एक ब्रेक लेने के बाद फिर से छः दिन के बाद एक वीडियो बनाते हैं। बट इंडियन यूट्यूबर्स ये सिस्टम फॉलो नहीं करते। रोज़ वीडियो डालना, रोज़ इतना खाना खाना एंड वर्कआउट भी नहीं करना इज़ अ सीरियस इशू। जैसे कि मैडी ईट्स, जब मैडी ने वीडियोस बनाना स्टार्ट किया था तब she used to look like this, but अभी वो लास्ट दो सालों से इतना ज़्यादा अमाउंट में फूड कंज्यूम करने लगी है कि उनकी खुद की ऑडियंस ने उनके वेट में डिफरेंस नोटिस किया है। एंड यहाँ I am not body shaming anyone, just that ये जो ईटिंग डिसऑर्डर इंडिया में प्रमोट हो रहा है ये कितना गलत है इसे I am pointing out, क्योंकि काफ़ी लोग ये वीडियो देख के सोच रहे होंगे कि हम भी इतना सारा खाना खाएंगे कैमरा के सामने, but the truth is this will ultimately destroy your body and lead to depression. यहाँ अगर आप देखोगे तो मोस्टली यूट्यूबर्स या तो दो दो केजी का बिरयानी खा रहे हैं या तो भर भर के चाइनीज़ फूड खा रहे हैं। बिरयानी तो चलो उसमें कलर नहीं डलता, बट चाइनीज़ में जो कलर अनाजिनोमोटो डलता है वो बॉडी के लिए कितना खतरनाक हो सकता है ये सबको पता है। उसके बाद मुकबैंगर्स चॉकलेट खाते हुए भी वीडियोस बनाते हैं। लाइक इतना चॉकलेट अगर आप खाओगे तो can you even imagine sugar का लेवल कितना बढ़ जाएगा। एंड अगर आपके बॉडी में अचानक से इतनी शुगर की मात्रा बढ़ गई तो this can lead to stroke. ये सारे लोग जो ऐसे वीडियोस बनाते हैं वो उनकी चॉइस है, बट द प्रॉब्लम अराइजेस जब वो अपने व्यूअर्स को सच्चाई नहीं बताते कि एक्चुअल में वो इतना सारा खाना कैसे खा लेते हैं। तो यहाँ हम अभी ये चीज़ डिस्कस करेंगे कि एक्चुअल में कैमरा जब बंद होता है उसके बाद क्या सच्चाई होती है ये मुकबैंगर्स की, एंड ये सारी चीज़ें वो नहीं दिखाते आपको। तो कैमरा के आगे ये सारे लोग आपको हंसते हुए खुश दिखाई देते होंगे, बट जैसे ही कैमरा बंद होता है काफ़ी लोगों ने ये कंप्लेन किया है कि इतना सारा स्पाइसी फूड खाने के बाद उनको रात को नींद नहीं आती एंड उनका पेट जलता रहता है। उसके बाद कई मुकबैंगर्स ऐसे भी हैं जो इतना खाना कैमरा के सामने खा तो लेते हैं बट बाद में जाके उसे वॉमिट करके निकाल देते हैं। सो टेक्निकली वो फूड कभी डाइजेस्ट ही नहीं होता एंड वो यूट्यूबर वेट नहीं गेन करता। और एक तरीका जो ये यूट्यूबर्स अपनाते हैं वो ये है कि इतना सारा जो वो खाना खाते हैं वो वन गो में नहीं खाते, यानी कि एक ही टाइम पे इतना सारा ख़त्म नहीं करते, ब्रेक ले लेके ये खाना ख़त्म होता है। अगर आप इन मुकबैंगर्स का वीडियो देखोगे तो यू विल नोटिस कि काफ़ी कट्स मारे होते हैं इनके वीडियो में, क्योंकि ये लोग ब्रेक ले लेके खाते हैं। लाइक एक बार खाया, फिर हाफ एन आवर का ब्रेक लिया, फिर वापस आके खा लिया, या तो बीच बीच में जाके खाना निकाल के आ जाते हैं एंड अपने सिस्टम को खाली करते हैं एंड फिर से खाना स्टार्ट करते हैं।
ऐसे they finish their food. So this is what mukbangers do and this is the truth they are not telling you, so don't fall for it. And जिन्हें ऐसा ईटिंग डिसऑर्डर होता है ना, मोस्टली उनमें से मैक्सिमम लोग डिप्रेशन से भी जूझते हैं। Now please don't comment कि ये सारे यूट्यूबर्स वीडियो के सामने तो इतना खुश दिख रहे हैं, तो कैमरा के सामने जो खुश चेहरा होता है ना, वो रियलिटी में इतना खुश है कि नहीं वो कभी नहीं बोला जा सकता। प्लस ऐसे वीडियोस देख के आप भी साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब हो रहे हो। जब ऐसे वीडियोस आप बार बार देखते हो तो क्या होता है कि आपको लगता है कि इतना ज़्यादा क्वांटिटी में खाना खाना एंड इतना टेस्टी खाना is amazing. फिर आपका ब्रेन इन में अपसेट होने लगता है कि जो खाना आपको घर में मिल रहा है वो इतने क्वांटिटी में नहीं है एंड इतना टेस्टी नहीं है। Your brain starts comparing. So आपने नोटिस किया होगा कि ऐसे वीडियोस देखने के बाद आपको काफ़ी ज़्यादा भूख लगने लगती है एंड एक डिससेटिस्फैक्शन से होता रहता है, and this is what leads to eating disorders in viewers also. So that's it for this video. आप इस बारे में क्या सोचते हैं कि क्या आपको पता था कि कैमरा बंद होने के बाद काफ़ी मुकबैंगर्स इस तरह खाना निकाल लेते हैं? ये सब हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और आपको क्या लगता है कि और कौन से वेज ये लोग अपनाते होंगे इतना सारा खाना खाने के लिए, वो भी बताइए। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.